नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं B.Ed की पूरी जानकारी। B.Ed क्या होता है, कैसे करें, योग्यता क्या चाहिए b.Ed करने के लिए, b.Ed की फीस कितनी होती है, आपको सब्जेक्ट लिस्ट भी बताएंगे, b.Ed के बाद आप क्या करें, ये पूरे डिटेल्स आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। चलिए दोस्तों आपको हम बताते हैं b.Ed क्या होता है। b.Ed क्या है? b.Ed एक अंडर ग्रेजुएट प्रोफेशनल डिग्री है जो विद्यार्थियों को विद्यालयों में शिक्षक के रूप में करियर बनाने के लिए की जाती है। शिक्षक बनने के लिए b.Ed डिग्री का होना आवश्यक है। यदि आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपको स्नातक परीक्षा के बाद अपने प्रमुख विषय के साथ b.Ed का डिग्री प्राप्त करना अनिवार्य है। कक्षा छः से कक्षा दस एवं कक्षा ग्यारह से कक्षा बारह तक के विद्यार्थियों को पढ़ाने के लिए b.Ed होना आवश्यक है। Full form of B.Ed, bachelor of education. B.Ed के लिए शैक्षिक योग्यता क्या है, चलिए आपको बताते हैं। b.Ed करने के लिए सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी से पचास प्रतिशत अंकों के साथ विज्ञान, कला तथा गणित विषयों के साथ या under graduate in BSc, BA, BCom परीक्षा उत्तीर्ण करना अनिवार्य है। पोस्ट ग्रेजुएट परीक्षा में आपको पचास प्रतिशत अंक प्राप्त करने के बाद भी b.Ed किया जा सकता है। अंकों का प्रतिशत विभिन्न विश्वविद्यालयों के गाइडलाइंस के अनुसार अलग-अलग हो सकता है। कुछ विश्वविद्यालय में पचपन प्रतिशत लगता है तो किसी में साठ प्रतिशत, किसी में पचास प्रतिशत। b.Ed में एडमिशन कैसे होता है? How to get admission in B.Ed. B.Ed करने के लिए विश्वविद्यालय द्वारा एक प्रवेश परीक्षा होती है, इंट्रेंस एग्जाम होता है। परीक्षा में मेरिट के आधार पर छात्रों को एडमिशन किया जाता है। बीए, बीएससी, बीकॉम में पचास प्रतिशत जो भी विश्वविद्यालय द्वारा निर्धारित किया गया होता है, उसके बाद b.Ed प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित हुआ जा सकता है। b.Ed कितने साल का कोर्स है? तो दोस्तों आपको हम बता दें, अगर आप ग्रेजुएशन के बाद b.Ed करते हैं तो b.Ed दो साल का है। दोस्तों अगर आप इंटर के बाद b.Ed करना आप अगर चाहते हैं तो इंटर के बाद अगर b.Ed करते हैं तो आपके लिए चार साल का है।
B.Ed की फीस कितनी है? दोस्तों, B.Ed कोर्स की फीस विश्वविद्यालय द्वारा निर्धारित की जाती है। सरकारी कॉलेज की फीस प्राइवेट कॉलेज से काफ़ी कम होती है। प्राइवेट कॉलेज एवं प्राइवेट विश्वविद्यालयों में B.Ed की औसतन फीस पचास हज़ार रुपये से एक लाख रुपये तक है। B.Ed के विषय कौन कौन से हैं? तो स्नातक में जिस विषय में आप जो भी पढ़ाई किए होंगे, जो आप ग्रेजुएशन में, उसी में से आपको किसी एक का चयन करना होता है। उदाहरण के लिए यदि यदि आप गणित के अध्यापक बनना चाहते हैं तो यह आवश्यक है कि आपने स्नातक जो है गणित से ही किया होगा उत्तीर्ण। तो B.Ed में आप भी गणित विषय लेकर उस विषय को पढ़ाने की विशेषता हासिल करते हैं। यह विषय हर विद्यार्थी का अलग अलग हो सकता है। आपके अपने विषय को अलावा कुछ ऐसे विषय भी होते हैं विद्यार्थी की शिक्षक प्रक्रिया को मजबूत बनाते हैं। यह विषय एक शिक्षक को एक सिखाते हैं कि बच्चों को कैसे पढ़ाना है। इनमें शिक्षा, संस्कृति, मानव मूल्य, शैक्षिक मनोविज्ञान, मूल्यांकन एवं आकलन एवं शिक्षा दर्शन आदि प्रमुख है। B.Ed करने से क्या फ़ायदा है? What is the benefit of B.Ed? देखिए, B.Ed करने से फ़ायदा क्या है आपको? सरकारी विद्यालयों में अध्यापक की नौकरी प्राप्त कर सकते हैं, प्राइवेट विद्यालयों में अध्यापक की नौकरी प्राप्त कर सकते हैं, कोचिंग सेंटर में भी आप पढ़ा सकते हैं, किसी भी टीजीटी ट्रेनिंग ग्रेजुएट टीचर यानी कि नौकरी भी प्राप्त कर सकते हैं, अपना कोचिंग सेंटर भी खोल सकते हैं, अपना स्कूल भी खोल सकते हैं। Master of education M E D master of education करने के बाद B.Ed को पढ़ाने वाले शिक्षक भी आप बन सकते हैं। B.Ed के बाद नौकरी कैसे मिलती है? Job after B.Ed. B.Ed करने के बाद विभिन्न राज्य सरकारों द्वारा आयोजित अध्यापक पात्रता परीक्षा या केंद्र सरकार द्वारा आयोजित केंद्रीय अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी कि C T E T, central teacher eligibility test, T E T यानी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट में उत्तीर्ण होना आवश्यक है। इस परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक प्राप्त करना आवश्यक है। उसके बाद जब भी राज्य सरकार एवं केंद्र सरकार द्वारा शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया की जाती है तो अभ्यर्थियों को उसमें आवेदन करना होता है। B.Ed कहाँ से करें? देखिए, स्टेट यूनिवर्सिटीज द्वारा मान्यता प्राप्त सरकारी गवर्नमेंट कॉलेज एवं प्राइवेट कॉलेज से B.Ed किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त प्राइवेट विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी से B.Ed किया जा सकता है। इन कॉलेज एवं विश्वविद्यालय में नियमित रूप से B.Ed की कक्षाएं या आयोजन किया जा सकता है या रेगुलर B.Ed कहलाता है। यदि आप रेगुलर करते हैं नियमित रूप से तो रेगुलर B.Ed B.Ed आपका जो है कहलाता है।
इसके अतिरिक्त B.Ed दुरुस्त शिक्षा यानी कि डिस्टेंस से भी आपको जो है B.Ed किया जाता है। सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कुछ विश्वविद्यालय दुरुस्त शिक्षा है डिस्टेंस के माध्यम से भी B.Ed करवाते हैं सब। चाहें तो डिस्टेंस से भी कर सकते हैं B.Ed. दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।